तो दोस्तों आज है सिक्स जुलाई 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चले के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आईटी सेक्टर का दिग्गज कंपनी इन्फोसिस लिमिटेड, जिसके ऊपर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे भी मेरा राय एकदम सेम है। आज मार्केट में भी थोड़ा बहुत हमें शुरू में ऊपर नीचे देखने को मिला, बट एंड में मार्केट अपना पीक में क्लोजिंग दिया, पर उसके बावजूद भी इन्फोसिस की शेयर ऑलमोस्ट 0.32% गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया एक हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये। अब जैसे कि आपको मालूम है कि अभी कुछ दिन पहले जून का महीना खत्म हो चुका है, बहुत जल्द आईटी सेक्टर का नंबर आउट होगा, खास करके बड़े आईटी स्टॉक का तो पहले ही आउट होता है, TCS, Infosys, HCL, Wipro का। तो ऑलरेडी हमने देखा 20 तारीख को उसका डेट भी डिक्लेयर हो चुका है। तो आज की डेट पे दोस्तों ब्रोकरेज कंपनी की तरफ से ये स्टेटमेंट आया कि quarter one IT preview weak macro signal dull quarter for IT. तो फिर से एक बार आईटी सेक्टर जो अपने मार्केट को डिसअपॉइंट कर सकता है। फर्म में नैरो गाइडेंस, तो मतलब जो नैरो मतलब यहाँ पे प्रॉफिट की बात किया, मार्जिन की बात किया, तो ये सारे चीज़ों में हमें थोड़ा बहुत नैरो यानी आपको डिक्लाइन देखने को मिल सकता है, या तो बहुत ही मार्जिनल हमें ग्रोथ देखने को मिल सकता है। तो इस टाइप की आज स्टेटमेंट आया है ब्रोकरेज कंपनीज की तरफ से। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि दोस्तों क्या कल इन्फोसिस के शेयर में गिरावट होगा, क्योंकि आप देख सकते हो इन्फोसिस, विप्रो ये दोनों ही इंडियन मार्केट के साथ साथ यूएस मार्केट पे भी ऊपर भी लिस्टेड है। और आज कुछ टाइम पहले ही यूएस मार्केट ओपन हुआ, बहुत सारे इंपॉर्टेंट डेटास की वजह से, जैसे कि जॉब डेटा हो गया, फ्यूचर में मतलब कुछ दिन बाद एफएमसी का मीटिंग होगा, उस मीटिंग के दौरान थोड़ा बहुत हिंट भी मिला है कि इस बार थोड़ा हद तक रेपो रेट हाइक हो सकता है। तो जिस बेसिस पे यूएस मार्केट में गिरावट हुआ और इन्फोसिस लिमिटेड का जो एडीआर वर्जन अभी अगर हम बात करें यूएस के अंदर समय हुआ है ग्यारह बज के पैंतीस मिनट दोपहर को, लगभग 1.29% ड्रॉप हो चुका है। अब देख सकते हो कुछ टाइम पहले ये गिरावट करीब करीब डेढ़ परसेंट के ऊपर पहुंच गया था। तो देखिए आज रात का जो क्लोजिंग वो बहुत ज़्यादा वाइटल होने जा रहा है, खास करके इंडियन मार्केट के लिए और खास करके आईटी स्टॉक्स के लिए। इंडियन मार्केट के लिए इसलिए क्योंकि इंडियन मार्केट आज की डेट पे बहुत ज़्यादा अनस्टेबल जोन पे है, क्योंकि यूएस मार्केट में अगर करेक्शन हुआ तो उसका कुछ हद तक इंपैक्ट दोस्तों कल जरूर देखने को मिलेगा। तो इसके ऊपर फाइनल अपडेट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो साढ़े दस की वीडियो में दे दूंगा, जैसे कि हर रोज़ आता है। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। बाकी बात करें इन्फोसिस लिमिटेड, तो देखिए इसके पहले भी बहुत बार मैं बोल चुका हूँ, इस टाइप की शेयर में अगर करेक्शन होता है वो बेसिकली करेक्शन नहीं, आपके लिए मतलब खास करके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बाकी दोस्तों आप खुद समझदार हो, खुद समझ जाइए। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक बहुत शानदार कंपनी जिसका नाम है कामधेनु वेंचर लिमिटेड। आज की डेट पे शेयर ऑलमोस्ट मार्जिनल क्लोजिंग दिया, पर इसका रिटर्न्स का प्रोफाइल एक बार आप देख लीजिए। लास्ट एक महीने पे अड़तीस परसेंट का मल्टी बैगर रिटर्न, छः महीने की बात करें उनसाठ परसेंट का रिटर्न, और एक साल की बात करें तो देखिए ये उतना पुराना लिस्टेड भी नहीं है। जब लिस्ट हुआ था इसी साल ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जैन को, तब से लेके अभी तक छः महीने पे उनसाठ परसेंट का रिटर्न दिया। कंपनी की बैलेंस शीट काफ़ी अच्छा है और कंपनी दोस्तों अभी अभी यहाँ पे न्यूज़ आया कि one is to one ratio में बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया, जिसका एक डेट भी कंपनी अभी अभी फिक्स्ड कर दिया आप देख सकते हो फर्स्ट अगस्त के दिन, तो मतलब आपके हाथ में भी ह्यूज टाइम है, आप अगर उसके पहले कभी भी खरीदारी कर सकते हो और डेफिनेटली ये बोनस पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे। बट हाँ, कुछ प्रॉब्लम भी है। प्रॉब्लम मतलब क्या, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, नॉर्मली कंपनी छोटे कंपनी है, एक हज़ार करोड़ से भी इसका टोटल मार्केट कैप है, तो समझ सकते हो थोड़ा बहुत रिस्क फैक्टर तो बनता है। तो जिस वजह से आप खुद भी इसके ऊपर अच्छे स्टडी करना, एनालाइज करना प्रॉपर, उसके बाद इन्वेस्ट करना ना करना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट हाँ, पॉजिटिव साइड नेगेटिव साइड दोनों ही अच्छे से चेक करना। नेक्स्ट हम बात करेंगे संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल यानी Motherson Sumi, जो कि लगातार इसको ऊपर मैं कवर किया था, लास्ट डे भी किया था, उसके पहले भी किया था। शेयर देखते देखते आज नब्बे रुपये के ऊपर बहुत ही सक्सेसफुली ट्रेड कर रहा है। और जैसे कि हमने देखा कुछ दिन पहले, मतलब एक दिन पहले की अपडेट है, सेम वीडियो पे मैं आपके साथ शेयर भी किया था, याद करके देखें कि एक बहुत बड़ा जापान की कंपनी को एक्वायर किया 80 परसेंट का स्टेक। तो उसके बाद हमने देखा कि बहुत सारे ब्रोकरेज कंपनीज ने इसको कवर किया था, एक दो कल की डेट पे वीडियो में आपको अपडेट दिया था। और आज की डेट पे बहुत सारे ब्रोकरेज कंपनी का दोस्तों टारगेट प्राइस आ चुका है। और उसके साथ साथ पहले क्या टारगेट दिया था ये देखिए, प्राइस टारगेट याशु, ये देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है याशु अनाउंसमेंट हो। तो ये जो कंपनी को यहाँ पे खरीदारी किया वो अनाउंसमेंट के पहले बिफोर क्या टारगेट था और आफ्टर क्या टारगेट दिया, यहाँ पे चलिए थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रेटिंग आया है इक्वल वेट, और उसके साथ साथ बिफोर टारगेट था 75 का, न्यू टारगेट दिया 80 रुपीज़ का, मतलब जो इसका करंट मार्केट प्राइस उससे नीचे। इन्वेंटेक की बात करें बाई का रेटिंग दिया 110 का पहले टारगेट था, इस बार बढ़ के 115 कर दिया। कोटक इक्विटीज़ की बात करें ऐड करने का रेटिंग दिया 95 पहले टारगेट था, इस बार 100 टारगेट दे दिया। आई इंस्टीट्यूशनल की बात करें आईसेक की, तो पहले 95 का टारगेट था, 98 इस बार बढ़ के दे दिया। नमूरा की बात करें अपग्रेड टू बाई, पहले यहाँ पे मतलब होल्ड दिया तो सेल का रेटिंग दिया था, अभी बाई का रेटिंग दिया, नाइन्टी रुपीज़ का पहले टारगेट था, इस बार एक सौ छः रुपये पे दे दिया। सी एल एस सी की बात करें बाई का रेटिंग दिया 102 का पहले टारगेट था, इस बार भी सेम रखा, मतलब अनचेंज्ड। इंस्टेट रिसर्च की बात करें ऐड का रेटिंग दिया छिहत्तर का टारगेट पहले था, इस बार बढ़ के बहुत ह्यूज बढ़ा दिया, छिहत्तर से सीधा सीधा नाइन्टी एट। सी टी एकमात्र एक ब्रोकरेज कंपनीज है जो कि अब देख सकते हो सेल का रेटिंग स्टिल यहाँ पे कंटिन्यू किया, 65 की टारगेट पहले था, आज की डेट में 65। I don't think कि अभी इमीडिएटली Motherson Sumi का जो कंपनी का स्टेटस है 65 पे आ सकता है। आपको क्या लगता है दोस्तों, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। जेएम फाइनेंशियल ने सबसे बेस्ट टारगेट दिया, मतलब पहले टारगेट दिया था एक सौ दस रुपये का और प्रेजेंटली टारगेट दिया इसको चेंज करके एक सौ बीस रुपये का। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ये जो 100, 110, 120 का टारगेट दे रहा है, ये टारगेट अचीव करने में कितना वक्त लग सकता है, कितना महीनों लग सकते हैं, कितना सालों लग सकते हैं आपके अकॉर्डिंग? आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। बाकी बात करें Motherson Sumi, तो देखिए अभी शेयर अभी अभी नाइन्टी रुपीज़ के ऊपर आया। I think थोड़ा बहुत आपको स्टेबल होने का टाइम देना चाहिए। अगर स्टेबल हो गया तो डेफिनेटली इसके साथ जा सकते हो, कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे Titan. याद करके देखिए मैं आपको दो चार दिन पहले Bajaj finance के ऊपर बोला था, नेक्स्ट डे शेयर में बम्पर तेजी। Motherson Sumi के ऊपर भी सेम टू सेम कवर किया था, नेक्स्ट डे बम्पर तेजी। आज दोस्तों मैं आपको बोलूँगा कि कल देखिए देखिए मार्केट, ये निफ्टी का शेयर है, हम सभी को मालूम है। अब देखिए मार्केट का एक असर जरूर पड़ेगा, बट अगर मार्केट का थोड़ा बहुत साथ भी मिल गया ना, कल Titan के अंदर एक बहुत बड़ा विस्फोट हो सकता है। आज की डेट में already share almost marginal closing दिया, बट आज मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, ये देखिए कितने बजे का न्यूज़ है, छः बज के चौबीस मिनट। न्यूज़ का हेडलाइन Titan का business update, Titan quarter one update, revenue grow 20% year on year, strong performance in key business. मतलब कंपनी का जो कोर बिजनेस है उसमें दोस्तों ज़बरदस्त ग्रोथ इस बार देखने को मिला। और ये न्यूज़ आया है आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद, तो मतलब इसका इम्पैक्ट अभी तक देखने को नहीं मिला, जो कि कल फ्राइडे के दिन जरूर देखने को मिलेगा। तो Titan के ऊपर तो आपका स्पेशल फोकस होना जरूर चाहिए कल फ्राइडे के दिन। उसके साथ साथ ये भी मेंशन किया कि कंपनी ने एक्स्ट्रा क्वार्टर वन के अंदर सिक्सटी एट अड़सठ जो कि स्टोर ऐड किया, और ऐसे ऐड करने के साथ साथ आज की डेट में जो टोटल रिटेल पर टोटल है रिटेल स्टोर 2778 क्वांटिटी का, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था Titan के ऊपर। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि Titan की शेयर कल किस कितना परसेंट ऊपर जा सकता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मुझे लगता है कि देखिए शेयर कुछ दिन पहले ही अपना ऑल टाइम हाई टच किया था 3113, आई थिंक ये ब्रेक हो सकता है, बट हाँ ये सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट का क्या स्टेटस है कल की डेट पे, क्योंकि मार्केट के ऊपर सब कुछ यहाँ पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों ipo से रिलेटेड, चलिए देख लेते हैं लेटेस्ट अपडेट क्या है GMP का। फिलहाल अगर हम बात करें टाटा टेक्नोलॉजी ipo का जो GMP चल रहा है एटी टू रुपीज़। ड्रोन डेस्टिनेशन इसका ipo बाजार में ओपन होगा कल से। इसको ऊपर ऑलरेडी मैं एक रिव्यू का वीडियो अपलोड कर चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा तो रिक्वेस्ट करूंगा चैनल पर विजिट करके जरूर देख लेना। तो कल से ये इसका ipo ओपन होने जा रहा है, प्रीमियम काफ़ी बढ़िया चल रहा है सिक्सटी नाइन परसेंट के आसपास। बाकी बात करें काका इंडस्ट्री का भी प्रीमियम काफ़ी बढ़िया चल रहा है, इसके ऊपर अपडेट मैं आपको संडे दे दूंगा क्योंकि दस तारीख इसका ओपन होने जा रहा है। सिक्सटी फाइव परसेंट प्रीमियम में चल रहा है आज, आज से ही। उसके बाद बात करें अच्छी प्रीमियम चल रहा है आपका यहाँ पे सेनको गोल्ड का भी ट्वेंटी एट परसेंट प्रीमियम के साथ ट्रेड कर। ये देखिए शाम का अपडेट है छः बज के तैंतीस मिनट का, काफ़ी बढ़िया। नेक्स्ट बात करें त्रिधा टेक का भी काफ़ी अच्छा प्रीमियम चल रहा है ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास। बाकी बात करें ग्लोबल पेट कुछ खास नहीं चल रहा, पेंटागन रबर फिर से इंक्रीज हो चुका है, इकहत्तर परसेंट का प्रीमियम चल रहा है। सायन डीएलएम की बात करें ट्वेंटी फोर्टी नाइन परसेंट की प्रीमियम चल रहा है। और अभी अगर हम बात करें आइडिया फॉर का, भैया 80 क्रॉस कर चुका है 81 परसेंट। दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना ये कितने प्राइस में आपके अकॉर्डिंग लिस्ट हो सकता है। मुझे लगता है कि कल ये बारह सौ रुपये के ऊपर तो डेफिनेटली लिस्ट होना चाहिए, चाहे मार्केट गिरे चाहे मार्केट ऊपर मूव करे, पर डेफिनेटली बारह सौ रुपये के ऊपर तो होना जरूर चाहिए। मतलब इसका जो वैल्यूएशन है, कंपनी का जो प्रोडक्ट का डिमांड है, आई थिंक ये बारह सौ के ऊपर जरूर होगा। ये मेरा प्रेडिक्शन है, बाकी दोस्तों मैं गलत भी हो सकता हूँ। आपका क्या प्रेडिक्शन है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अभी हम बात करेंगे रिलायंस इंडस्ट्री, आखिरी शेयर है, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर आज फिर से हमें मूवमेंट देखने को मिला, ऊपर आके क्लोजिंग दिया दो हज़ार छः सौ तैंतीस रुपये पे, राइट। तो जैसे कि आपको मालूम है रिलायंस इंडस्ट्री बहुत जल्द उसका जो जियो फाइनेंशियल आर्म्स है उसको डीमर्ज करेगा, बाजार में लिस्ट करेगा। तो यहाँ पे क्लियर कट एक स्टेटमेंट आ चुका है आज की डेट पे, ये ऑफिशियल स्टेटमेंट है क्योंकि मुझे उतना भरोसा नहीं होता ये वेबसाइट वालों से, मैं खुद एक बार चेक करके देखा हूँ एक्सचेंज के जो फाइल किया है बीएसई के ऊपर नोटिस, तो वहाँ पे सच में मेंशन किया था कि कंपनी यहाँ पे एजीएम के दौरान उसका जो जियो फाइनेंशियल का जो बिजनेस का रिकॉर्ड डेट, ध्यान से देखना इसको पढ़िए, ahead of its annual general meeting यानी AGM Reliance Industry Limited on Thursday said, आज के दिन बोला है, it will along with Reliance Strategic Investment will take necessary step including fixing the record date for the allotment and listing of equity shares of the latter stock exchange. तो बेसिकली इसका जो एजीएम होगा, एजीएम कब होगा कंपनी अभी डिसाइड नहीं किया, बट बहुत ही जल्द होगा। इन जनरल बात करें तो जुलाई के एंड पे या तो अगस्त के शुरू में हो सकता है, नॉर्मल टाइम पे ऐसा ही होता है, ठीक है। तो कंपनी के एजीएम के दौरान ही कंपनी मेंशन कर देगा कि इसका जो जियो फाइनेंशियल इसका जो डीमर्ज होगा कब होगा, ठीक है। तो जब भी आ जाएगा अपडेट मैं आपको तुरंत दे दूंगा। बट नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए बोफा की तरफ से, बोफा, अच्छा यहाँ पे चलिए मैं आपको एक सवाल पूछता हूँ, बोफा का फुल फॉर्म क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको मालूम है तो। बट हाँ, किसी से देख के, किसी के जान से नहीं, अगर आपको मालूम है तभी बताना बोफा का फुल नेम क्या है। चलिए देखते हैं किसके अंदर किसका नॉलेज है। तो यहाँ पे बोफा सिक्योरिटीज़ की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया कि रिलायंस का जो क्वार्टर वन का अपडेट कि पैट में फिर मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में fall on weak O to C business. तो इसका जो मेन सेगमेंट है ओ टू सी बिजनेस में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के अंदर गिरावट होता है, बट अच्छी बात यह है कि stable Jio retail likely to support, मतलब यहाँ पे गिरावट जरूर हो सकता है, बट जियो यानी डिजिटल सेक्टर और रिटेल सेक्टर उसको सपोर्ट दे सकता है। तो ये एक अच्छी अपडेट आया है कि क्वार्टर वन की अपडेट। बाकी बात करें कि रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर कल किस तरफ मूव करेगा वो डिपेंड करेगा, मार्केट में गिरावट हुआ तो कहीं ना कहीं रिटेल मतलब रिलायंस के शेयर के ऊपर बहुत कुछ वेरी करेगा। अगर गिरावट में मिल गया तो जरूर जा सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी। बाकी आपके पास अगर शेयर तो होल्ड करें। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।